आवाज़ की दुनिया के चाहने वाले सभी दोस्तों का study with Fauji family video class में मैं कमांडो आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सब की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो स्टेट से संबंधित हो या फिर दोस्तों केंद्र से संबंधित हो, लेकिन दोस्तों उसमें करंट अफेयर की सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। करंट अफेयर से संबंधित है उनको दोस्तों हम स्टेटिक पार्ट के साथ मिक्स करके पढ़ेंगे, क्योंकि दोस्तों एग्जाम का पैटर्न आजकल इस टाइप का है कि क्वेश्चन किसी भी टाइप से पूछा जा सकता है। तो आइए दोस्तों आज 10 जून से संबंधित कौन-कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं उनको हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है वित्त वर्ष 2020-21 के लिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है। अब दोस्तों आपको ये बताना है कि ये जो मनरेगा कार्य चलता है वर्तमान समय में, उसमें वित्त वर्ष 2021 के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है। अब दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पर एक लाख करोड़ रुपए और सेकंड में दो लाख करोड़ और थर्ड जो ऑप्शन है उसमें है तीन लाख करोड़ रुपए। अब दोस्तों आपको दिए गए ऑप्शन में से राइट आंसर चुनकर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बता देता हूँ इसका राइट आंसर होगा एक लाख करोड़ रुपए। अब दोस्तों इस मनरेगा को 2010 से पहले किस नाम से जाना जाता था, आपको पता होना चाहिए दोस्तों। 2010 से पहले इसे क्या नाम से जाना जाता था? नरेगा नाम से जाना जाता था, जो नरेगा कार्य चलता है। तो अब दोस्तों उसका नाम 2010 से क्या हो गया? मनरेगा हो गया। अब दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, किस वर्ष असम के डिगबोई क्षेत्र में तेल उत्पादन का कार्य प्रारंभ किया गया था? अब दोस्तों इससे संबंधित भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम की दृष्टि से पूछा जा सकता है। तो ये दोस्तों असम का जो तेल क्षेत्र है वो क्यों चर्चा में वर्तमान समय में आपने देखा होगा दोस्तों, असम के अंदर गैस रिसाव दुर्घटना हुई और उसके कारण दोस्तों इससे संबंधित स्टेटिक पार्ट से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसलिए दोस्तों ये क्वेश्चन है कि डिगबोई क्षेत्र में तेल का जो कार्य है प्रारंभ कब किया गया था। अब ऑप्शन ए में दोस्तों 1990, बी में उन्नीस और सी के अंदर है 1956, डी के अंदर है दोस्तों 1960। अब इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों 1956 के अंदर दोस्तों प्रारंभ किया गया था। अब चर्चा में क्यों है ये तो दोस्तों मैंने बता दिया कि असम गैस रिसाव के कारण। और ये दोस्तों तिनसुकिया जिला है एक, असम के अंदर, वहाँ पर दोस्तों ऑयल इंडिया लिमिटेड है। और उसके बाद में दोस्तों रिसाव को रोकने के लिए एक फर्म बुलाया गया था। वो कहाँ से बुलाया गया था दोस्तों? वो बुलाया गया था सिंगापुर से। तो ये दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल से सीमा नहीं बनाता है। अब दोस्तों वर्तमान समय में भारत और नेपाल के मध्य जो संबंध है उनमें कुछ उतार चढ़ाव आ रहा है, इसलिए दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। भारत का कौन सा राज्य है वो दोस्तों नेपाल से सीमा नहीं बनाता है? तो यहाँ पर दोस्तों दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है। फर्स्ट है हिमाचल प्रदेश, सेकंड है उत्तराखंड और थर्ड ऑप्शन है यहाँ पर उत्तर प्रदेश और फोर्थ ऑप्शन है पश्चिम बंगाल। अब दोस्तों इनमें से जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका हिमाचल प्रदेश। यानी दोस्तों हिमाचल प्रदेश है वो नेपाल से सीमा नहीं बनाता है। अब दोस्तों नेपाल से सीमा हिमाचल प्रदेश नहीं बनाता है, बाकी के जो राज्य वो बनाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे फर्स्ट में उत्तराखंड है वो भी सीमा बनाता है, उसके बाद में उत्तर प्रदेश बनाता है, पश्चिम बंगाल है और बीच में दोस्तों एक राज्य रह गया आपका बिहार। और बिहार के बाद में दोस्तों एक राज्य और है जो भी नेपाल से सीमा बनाता है, उसका नाम है सिक्किम। तो ये दोस्तों कुल मिलाकर तीन ये और दो ये, यानी पांच राज्य भारत के ऐसे हैं जो नेपाल से सीमा बनाते हैं। अब दोस्तों इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि बिहार का शोक किस नदी को माना जाता है। तो ये दोस्तों बिहार का जो शोक है वो माना जाता है आपके कोसी नदी को। इससे संबंधित भी क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है। कभी-कभी दोस्तों नदियों से संबंधित भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है एग्जाम में। और उसके बाद में दोस्तों अब देखते हैं अगला क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण है और किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब की गई थी? अब दोस्तों वर्तमान में भारत और नेपाल के बीच में जो संबंध में उतार चढ़ाव आया वो भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए। एक सड़क निर्माण के कारण दोस्तों ये है वो विवाद धीरे धीरे बढ़ता गया। तो इससे संबंधित दोस्तों अब सड़क निर्माण का कार्य कौन करता है दोस्तों? बीआरओ यानी सीमा सड़क संगठन। अब दोस्तों इससे संबंधित पूछा जा सकता है कि इस संगठन की स्थापना कब की गई थी। ऑप्शन ए में सात मई 1960, बी में सात जून 1960, सी के अंदर है दोस्तों सात मई उन्नीस सौ पिचासी और डी के अंदर है दोस्तों आठ मई 1960। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा सात मई 1960, यानी दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए सही है।
सात मई 1960 में ये जो सीमा सड़क संगठन है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना हुई थी। अब दोस्तों इसके संस्थापक कौन थे? तो ये है दोस्तों आपके जवाहरलाल नेहरू। अब दोस्तों इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसका हेड क्वार्टर कहाँ पर है, तो हेड क्वार्टर है दोस्तों इसका दिल्ली के अंदर, और ये दोस्तों रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है। और वर्तमान समय में दोस्तों इससे संबंधित क्वेश्चन एक और भी बन सकता है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो सीमा सड़क संगठन है इसका जो निर्माण करने का क्षेत्र है वो कौन सा हो सकता है। अब दोस्तों क्षेत्र में या तो ये हो सकता है कि सिर्फ भारत के अंदर ही ये सीमा सड़क का निर्माण करता है, या फिर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि कहीं दूसरे देशों में भी इसके द्वारा किया गया हो। तो हाँ दोस्तों इसका ये भी आंसर राइट हो सकता है, आपसे इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये दोस्तों सीमा सड़क संगठन है वो निर्माण कार्य भारत के बाहर भी कर सकता है, और इससे पहले दोस्तों ये अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान और श्रीलंका में इस तरह का निर्माण कार्य कर चुका है। अब दोस्तों आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है और इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। अब दोस्तों नेपाल से संबंधित भी ये एक और क्वेश्चन महत्वपूर्ण बन सकता है, वो है एंग्लो नेपाल वॉर। अब दोस्तों ये जो एंग्लो नेपाल वॉर है वो कब से कब तक लड़ा गया था, तो ये दोस्तों दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है 1814 से 1815, सेकंड ऑप्शन है 1814 से 1816 और थर्ड ऑप्शन है 1914 से 1916 और फोर्थ ऑप्शन है 1914 से 1915। अब दोस्तों दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है। अब नेपाल काफ़ी समय से चर्चा में, इसलिए दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। अब दोस्तों एंग्लो नेपाल वॉर हुआ था तो उसका भारत से क्या संबंध है? भारत से संबंध ये है दोस्तों कि जब ब्रिटिश है वो भारत में जब शासन कर रहे थे या फिर ब्रिटेन का जब शासन था, अंग्रेजों का भारत पर शासन था दोस्तों, उस समय क्या हुआ था, अंग्रेज थे भारत में, तो उस समय अंग्रेजों और नेपाल के मध्य ये वॉर हुआ था, इसलिए दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका 1814 से 1816, यानी दोस्तों ये दो वर्ष तक लड़ा गया था एंग्लो नेपाल वॉर। अब दोस्तों आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि ये युद्ध कब से कब हुआ था और किस किस के मध्य हुआ था। लेकिन दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि युद्ध जब भी होता है तो एक ही या तो हार होती है या जीत होती है, या फिर ऐसा भी हो सकता है दोस्तों दोनों जो युद्ध जिस जिसके मध्य हो रहा है वो आपस में एक संधि कर ले, तो वो संधि के माध्यम से युद्ध को समाप्त किया जा सकता है बगैर हार जीत के। तो ऐसा ही हुआ दोस्तों ट्रीटी ऑफ सांगोली। तो ये दोस्तों ट्रीटी ऑफ सांगोली किससे संबंधित है? ये दोस्तों नेपाल एंग्लो वॉर से संबंधित है, इससे संबंधित भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब दोस्तों उस समय क्या हुआ, जब ये ट्रीटी हुई थी तो ये जो अभी काला पानी, ये जो चल रहा है विवाद, काला पानी है, लिपू लेख है और एक है दोस्तों आपका लिपू धुरिया, ये जो तीन क्षेत्र है इनको लेकर विवाद चल रहा है। जैसे ही दोस्तों देश के अंदर आर्टिकल 370 यानी दोस्तों अनुच्छेद 370 को हटाकर जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है, उस समय क्या होता है दोस्तों, भारत सरकार ने एक नया मैप जारी किया। अब दोस्तों जैसे ही नया मैप जारी किया तो उस समय क्या किया, ये जो काला पानी है इसको लेकर विवाद हो गया भारत और नेपाल के मध्य। तो ये दोस्तों इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और नेपाल से संबंधित दोस्तों हमारा जो पड़ोसी राष्ट्र है इससे संबंधित क्वेश्चन जब भी एग्जाम में पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अब आशा करता हूं दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन है वो आपको समझ आ गए होंगे। आने वाले समय में दोस्तों किसी भी प्रकार से अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाए तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। ये तभी संभव है दोस्तों जब आप बार बार प्रैक्टिस करते रहेंगे, अभ्यास करते रहेंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों अच्छा लगता है तो उसको अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कर देना है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।